जर्या में इंदीनों डेंगू मच्छट के परकोप से पूरे छेतर में दैसत का माहल बना हुआ है दर्जनों लोग इससे पिडित होकर राज की राजधानी में इलाज रत हैं लेकिन अभी तक जिले अस्तर से चिकित्सा पदादिकारी इसका संग्यान लेने नहीं पहुँचे जिसे लोगों में काफी आक्रोस ब्याप्त है आपको पता दे कि जरिया के छलचलिया धोड़ा एवं चार नम्मर सब्जी बगान से करीब साथ लोग जो डेंगू से ग्रसित होकर धनबात के बड़े नीजी अस्पताल सहित राची के अस्पतालों में अपना इलाज करवा रहे हैं पूरपरसत अनुप सावने जिला परसासन से इसकी रोग ठाम एवं समुचित इलाज के लिए जिलाज चिकिस्ता पदादिकारी को छेतर में भेजे जाने की मांग की है अभी मी जरिया थाना छेतर के चार नंबर सब्जी बगान निवासी संजै कुमार दिवाकर के यहां उनके 10 वर्षिये बच्चे रिशब कुमार एवं 14 वर्षिये बच्ची रिया कुमारी को 18 अक्टूबर को बुखार आया आसपास के चिकिस्तक से इलाज करवाने के बाद भी जब बुखार कम नहीं हुआ तो परीजन बच्चों को लेकर राची के बरियातू रोड इस्टीद एक चाई अस्पताल में भर्ती कराया दूसरी तरफ चलचलिया धोड़ा निवासी राम बालक पासवान जो जरिया थाना में चोकिदार के रूप में कारत है उनके घर के 14 वर्षिये अविनास कुमार 19 वर्षिये रेखा देवी 15 वर्षिये कोमन कुमारी 13 वर्षिये सपना कुमारी जो धनबाद के एक नीजी अस कब से चेज़ा थी कोई आया तुम लोग से मिलने के लिए यहां डॉक्टर वगरा कोई आया था क्या बोले डॉक्टर तो दौड़ा आय दी है क्या हुआ इंको बुखार है कब से बड़ी वलेक तो 6-7 दिन हो गया इसको 3-4 दिन हो गया क्या बोला डॉक्टर अभी तक यहां सरकारी होस्पीटल से कोई लोग आये देखने के लिए आपके बच्चे को या यह एरिया को पारसद नहीं आया इसको नहीं आया कि इस छेतर में कितने लोग अभी तक बिड़ी था इंटेंगू से हम लोग तो मालम बहुत सरा हो गया ह लेकिन अभी तक कोई आया नहीं है है उसी में जवान बच्चा करें अभी तेरे साल के बाई उचल गया जाल जी कब हुआ था अभी हो गया दस पंडरे दिन क्या बोला था डॉक्टर क्या तब यह तक अब तर पेट दरद करके पानी चरहा रहा थे पानी चोड़ा आया फि बतालों कर बाद अट्रो सन घर में लेगी है उसी में रेठ हो गया जो फल कर दिया अब कि हम और लोग और विक लोग तब्सक्राब है तोटल के तब्सक्राब है तोटल के तब्सक्राब